Hello students, so our question is the dimensional formula of angular impulse is. तो ये मेंस 2024 का क्वेश्चन है, फर्स्ट फरवरी और शिफ्ट फर्स्ट में आया था, ठीक है। तो बहुत ही बेसिक क्वेश्चन है, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। इसके करने के भी दो तरीके हैं। फर्स्ट तो आपको पता ही होना चाहिए कि भाई फॉर्मूले से कैसे करते हैं। भाई आपको पता होना चाहिए कि impulse का फॉर्मूला क्या होता है, चेंज इन मोमेंटम। या तो ऐसे कर लो, या फिर impulse का बेसिक फॉर्मूला क्या होता है, फोर्स इनटू टाइम। दोनों ही फॉर्मूले impulse के हैं। अब आपको लीनियर टू एंगुलर चेंज करना आना चाहिए, ठीक है। तो जैसे अगर मैं linear to linear to angular बात करता हूं तो इधर होता है डिस्प्लेसमेंट, इधर हो जाता है आपका एंगुलर डिस्प्लेसमेंट, इधर होता है वेलोसिटी, इधर हो जाता है एंगुलर वेलोसिटी, इधर होता है एक्सेलेरेशन, इधर हो जाता है एंगुलर एक्सेलेरेशन, है ना। तो इधर होता है मास, तो इधर हो जाता है इनर्शिया, इधर होता है फोर्स, तो इधर हो जाता है टॉर्क, ठीक है। इधर वर्क डन तो सेम ही रहता है, बस फॉर्मूले अलग अलग हो जाते हैं, है ना। तो यही चीज़ें सेम होती है। तो आपका इधर होता है मोमेंटम, तो इधर होता है एंगुलर मोमेंटम, बस यही सेम चीज़ है। तो अगर मैं इसको angular impulse लिखता हूँ, angular impulse, ठीक है, तो angular impulse क्या हो जाएगा, चेंज इन एंगुलर मोमेंटम, या फिर फोर्स की जगह मैं लिख देता हूँ टॉर्क, और टाइम की जगह टाइम ही रहता है, टाइम तो चेंज नहीं होता, ठीक है। अब अगर मैं डायमेंशन की बात करूँ, अगर मैं चेंज इन स्पीड की बात करता हूँ या फिर स्पीड की बात करता हूँ, दोनों की डायमेंशन तो सेम ही रहने वाली है, उसमें तो कोई चेंज नहीं होगा ना। तो अगर मैं चेंज इन एंगुलर मोमेंटम बोलूँ या सिर्फ एंगुलर मोमेंटम बोलूँ, डायमेंशन तो सेम ही रहने वाली है। तो इसका निकालो तो भैया एंगुलर मोमेंटम का फॉर्मूला क्या होता है, बेसिक एम वी आर, ये तो आपको पता ही रहना चाहिए। तो इसका डायमेंशन निकाल लो, मास का होता है एम, वेलोसिटी का होता है एल टी माइनस वन, और आर भी डिस्टेंस ही है तो इसका भी डायमेंशन एल ही होगा। इसको अगर हम सॉल्व करेंगे तो ये हो जाता है M L square T minus one. बात समझ में आ गई? अगर ऐसे नहीं आया तो ऐसे तो आ ही जाएगा। अब ये पता होना चाहिए आपको कि टॉर्क का बेसिक फॉर्मूला क्या होता है। तो टॉर्क का फॉर्मूला होता है फोर्स इंटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस, ठीक है। आर क्रॉस एफ इसको वेक्टर फॉर्म में आप बोलते हैं। अभी हमें उस वहां पर नहीं जाना है, हमें तो बस यह ध्यान रखना है कि टॉर्क का भी डायमेंशन वही होता है जो वर्क डन का होता है, और वर्क डन का डायमेंशन आपको रट के रखना है। फोर्स, वर्क डन, चार्ज, इनके डायमेंशन तो मुंह जबानी होना चाहिए। तो टॉर्क का फॉर्मूला क्या होता है बेटा आपका, M L square T minus two, और इसके साथ क्या है, टी एक और साथ में है, तो माइनस टू और प्लस वन हो जाता है आपका माइनस वन, तो ये भी हो जाएगा आपका एम एल स्क्वायर टी का पावर माइनस वन। दोनों डायमेंशन सेम मैच कर रही है और यही इसका करेक्ट ऑप्शन है, ठीक है।